Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ ज्योति। मेरे channel cooking with Jyoti tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बनाने वाली हूँ खस्ता करारे मार्केट जैसे समोसे। घर पे आप इजीली मार्केट जैसे समोसे बना सकते हैं। मैं आपको tips दूंगी, कुछ ट्रिक्स दूंगी, आपको फॉलो करनी होगी, वीडियो को पूरा देखना होगा, तभी आपके समोसे जो है परफेक्ट बनेंगे। तो मैंने इसको चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। देखिए, मैं आपको तोड़ कर भी दिखा रही हूँ कितने खस्ता करारे हमारे समोसे बन के रेडी हुए हैं। आप देख सकते हैं इसकी फिलिंग भी बहुत ही अच्छी बनी है, बिल्कुल मार्केट वाली है। देखिए कितने खस्ता बने हैं। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आने वाला है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी वीडियो आप तक पहुँच सके। तो समोसा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने टू कप मैदा ली है। आप किसी भी कटोरी या कप से मेजरिंग कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने मैदा को छान लिया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ टेबल स्पून अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से मैश करके आप डालें, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। और जो है मैदा आप किसी बड़े बर्तन में लीजिएगा। यहाँ पे मैं हाफ टेबल स्पून नमक डालूँगी और अब मैं डालूँगी ऑयल। यहाँ पे बीच में गैप करेंगे। अब मैं इसमें मोइन के लिए ऑयल डाल रही हूँ, रिफाइंड ऑयल है। मैं पाँच टेबल स्पून ऑयल डालूँगी। आप चाहे तो घी डाल सकते हैं, लेकिन मैं दोस्तों कहूँगी आपसे आप ऑयल डालें, इससे आपकी जो है समोसे बहुत ही अच्छे बनेंगे, एकदम खस्ता बनेंगे। इस तरह से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे मैं आपको tips दे रही हूँ दोस्तों, जो है आपको ऑयल को और मैदे को अच्छे से मिक्स करना है। भले आपको थोड़ा सा एक दो मिनट टाइम लगेगा, बट आपको ये प्रोसेस बहुत ही ज़रूरी है, इसको करना होगा। अब मैंने इसमें वन टेबल स्पून शुद्ध देसी घी डाला है। मिक्स कर लेंगे अच्छे से। हथेलियों की सहायता से आपको अच्छे से मैदे और जो है ऑयल को अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैंने मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा बाइंड हो रहा है। तो यहाँ पे अब मैं आटा लगाऊंगी। तो थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और जो है हमको आटा सख्त लगाना है, इस बात का आप ध्यान रखें। दूसरी tips ये है कि आपको आटा जो है थोड़ा सा टाइट लगाना है। तो देखिए मैं इसको टाइट लगाने के बाद थोड़ा सा इसको सेट कर रही हूँ अच्छे से मसल मसल कर। तो इस तरह से मैंने आटा लगा दिया है। आधा घंटे के लिए रेस्ट के लिए रख दूँगी। जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है हम लोग मसाले इकट्ठा करेंगे। यहाँ पे हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून गरम मसाला और वन टेबल स्पून यहाँ पे मैंने अमचूर पाउडर लिया है। हाफ टेबल स्पून मैंने चाट मसाला लिया है और इसको मिक्स करेंगे। और हाफ टेबल स्पून मैं डालूँगी मैगी मसाला पाउच। तो हाफ टेबल स्पून डालेंगे। ड्राई मसाला तैयार है। अब गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर पैन रख दिया है, गैस ऑन कर दी है और one and half table spoon मैंने ऑयल डाला है। ये रिफाइंड ऑयल है। चार से पाँच बॉयल आलू लिए हैं, इनको मैश कर लेंगे। अब मैं डालूँगी हाफ टेबल स्पून जीरा, इसको होने देते हैं। अब मैं डालूँगी दो तेज़ पत्ता और एक लाल मिर्च खड़ी, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है।
और चार से पाँच करी लीव्स डालेंगे। अब मैंने लिया है वन टेबल स्पून सौंफ और हाफ़ टेबल स्पून खड़ा धनिया, वन टेबल स्पून कस्तूरी मेथी। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। मार्केट वाले इसी तरह से मसाले डालते हैं। आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। खड़ा धनिया को थोड़ा सा हमने खलबट्टे पे कूट लिया था। यहाँ पे दो जो है हरी मिर्च डाल दूँगी। इसको चलाएँगे। मसाले को धीमी आंच पर आपको पकाना है। और हमारे मसाले हो गए हैं। हाफ़ टेबल स्पून में हल्दी पाउडर ऐड करूँगी और इसको मिक्स करेंगे। हल्दी को थोड़ा सा होने देते हैं, तभी जो है मार्केट वाला कलर आएगा हमारा मसाले में। अब मैं जो मैंने मसाला तैयार किया था उसको ऐड करेंगे। आधा ही डालेंगे, पूरा नहीं डालना है। और इसको धीमी आंच पर पकाएँ और मिक्स करें। तो देखिए हमारा मसाला तैयार है। अब मैं आलू डाल दूँगी मैश करके और आलू जो मसाले हैं उसमें अच्छे से मिक्स कर देंगे। आलू मसाले हमारे मिक्स हो जाएँ अच्छे से। बाकी बचा हुआ जो मसाला था वह भी ऐड कर देंगे और धीमी आंच पर इसको मिक्स करना है आपको। एक से दो मिनट के लिए होने देंगे। तो हमारा मसाला जो है तैयार हो गया है। देखिए बिल्कुल लग रहा है ना मार्केट वाला कलर आया है। तो इसी तरह से हमने मसाला बना लिया। इसको ठंडा होने देंगे एक से दो मिनट के लिए। अब हमारा आटा चेक कर लेते हैं। आधा घंटा हो चुका है रेस्ट के लिए। हमारे आटे को अच्छे से मिक्स करके सेट कर लेंगे। अब मैं इसको आधे पार्ट में डिवाइड कर देती हूँ। इसके फोर पीसेस कर लूँगी, चार लोई बना लूँगी मैं। तो इस तरह से आपको जो है पेड़े बना लेने हैं। अब मैं जो है चकले पर इसको सेट कर रही हूँ क्योंकि हमारा आटा जो है टाइट है। ये मैंने पानी और मैदे का घोल बना के रखा हुआ है। अब जो है हम पेड़ों को अच्छे से बेल लेंगे। ओवल शेप देना है आपको, पूड़ी बनानी है ओवल शेप में। देख सकते हैं आप, मैं ओवल शेप करूँगी इसको। देखिए इस तरह से खींच खींच के आपको थोड़ा सा बनाना है, ओवल शेप करना है। इस तरह से मैं जो है हाफ कट कर दूँगी। एक बात का आपको ध्यान रखना है, पूड़ी आप जो भी बेलें आपको पतली नहीं बेलनी है, मोटी बेलनी है थोड़ी, ज़्यादा मोटी भी नहीं हो। तो देखिए इस तरह से मैंने हाफ पार्ट को रखा हुआ है जो हमने कट करके रखा था। यहाँ पे हमने जो है पानी और मैदे का घोल लगाया। इस तरह से आपको हाथ में लेके फोल्ड करना है, इसके कोनों को चिपका देना है अच्छे से। समोसे को आपको जो है प्रेस करके चिपका देना है, नहीं तो आपको फ्राई करते वक्त समोसा खुल सकता है। अब इस तरह से कोन को हाथ में रखेंगे, इस तरह से आपको सेट करना है हाथ पर। और अभी कोन में हम मसाला भरेंगे, थोड़ा थोड़ा करके मसाला फिल करेंगे। हाथ से आप डालिएगा, अच्छे से फिल होगा।
और मसाला आपको ज़्यादा नहीं भरना है, यहाँ पे मैं आपको tips दूंगी। याद रखिए दोस्तों, मसाला आप ज़्यादा फिल करेंगे तो आपके समोसे जो हैं बिगड़ सकते हैं। तो मसाला आप कम भरिए और ऊपर थोड़ा सा स्पेस दीजिए। और देखिए काफ़ी स्पेस है, ऊपर जो हमारा जो कोन है उसको थोड़ा सा ऊपर से पतला करेंगे हाथों से। और देखिए जहाँ पे हमने समोसा ज्वाइन किया था उसके अब अपोजिट साइड में आपको जो है फोल्ड करना है। इस तरह से आप फोल्ड करें। देखिए पीछे से किस तरह से फोल्ड हो गया है। अब जो है ऊपर वाले पार्ट में आपको मैदे और पानी का घोल लगा देना है। इस तरह से चिपका देंगे। अच्छे से चिपकाना है ताकि हमारा जो समोसा है फ्राई करते वक्त खुले नहीं। इस तरह से मैं प्रेस करके चिपका दूंगी। देखिए बराबर लेवल पे आपको चिपका देना है, ऊपर से भी थोड़ा सेट कर लेना है और नीचे वाले पार्ट को आपको दबाना ही है। अगर आप दबाएंगे नहीं तो वो फूल सकता है, समोसा हमारा बिगड़ सकता है। तो इसलिए यहाँ पे आपको नीचे वाले पार्ट को इस तरह से प्रेस करके पतला रखना है और इस तरह से आपको बिठा देना है। तो हमारा समोसा तैयार है। देख सकते हैं कितना बढ़िया समोसा हमारा तैयार हुआ है। आप चाहे तो थोड़े और बड़े साइज़ में बना सकते हैं। एक बार और बता देती हूँ, मैंने हाफ पार्ट लिया है जो कट करके रखा था ओवल शेप का हाफ पार्ट, और इस तरह से मैं पानी लगाऊंगी और इस तरह से कोन बनाऊंगी। देखिए हाथों की हेल्प से यहाँ से आपको पकड़ के इस तरह से चिपकाना है, संभल के करना है क्योंकि यही जो पार्ट है बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। अच्छे से प्रेस करना है ताकि खुले ना। अब हमारी कोन तैयार है। अब कोन को हम हाथ में रख लेंगे इस तरह से और जो है मसाला फिल कर देते हैं। थोड़ा थोड़ा करके मसाला डालेंगे और हमारा मसाला जो है परफेक्ट है। अब जहाँ हमने जो है कोन चिपकाई थी, जॉइंट किया था, उसके अपोजिट साइड में आपको इस तरह से फोल्ड करना है। मार्केट वाले ऐसे ही करते हैं, ऊपर पानी लगा देंगे और जो है अच्छे से पकड़ के चिपकाएंगे। दोस्तों आपको जो है पूड़ी बेलनी है जो समोसे के लिए वो थोड़ी सी थिक होनी चाहिए, तभी आपके समोसे परफेक्ट बनेंगे। अगर आपकी पतली होगी तो आपकी जो कोन है वो अच्छी नहीं बनेगी और समोसा जो है बिल्कुल भी अच्छा नहीं बन पाएगा। तो आप इस बात का ध्यान रखें, आटा थोड़ा सख्त लगाएं और पूड़ी को जो है आप थोड़ी सी मोटी बेलें। तो देखिए इस तरह से बिठा देंगे। हमारे कुल आठ समोसे तैयार हो गए हैं। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने कढ़ाई रखी है, रिफाइंड ऑयल डाल दिया है और ऑयल थोड़ा अच्छा डालेंगे और आंच को थोड़ा तेज़ रखेंगे। शुरू में आपको आंच को तेज़ रखना है, धीरे धीरे करके एक एक करके आपको समोसे डालने हैं। एक साथ समोसे नहीं डालने हैं। जितने आपकी कढ़ाई में समोसे आएंगे आपको उतने ही डालने हैं। तो मैं यहाँ पे चार समोसे डाल रही हूँ।
और दोस्तों यहाँ पे मैं आपको टिप दूँगी, यही एक प्रोसेस होती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। आपको जो है समोसा तेज़ आंच पे करना है, ज़्यादा तेज़ भी नहीं होनी चाहिए। और एक एक करके ही समोसे डालने हैं, एक साथ ना डालें। आपकी कढ़ाई में जितने समोसे आते हैं उतने ही डालें। मैंने चार समोसे डाले हैं। धीमी आंच पर आपको पकाना है। आपको समोसे डालने के बाद आँच को धीमी कर लेनी है और फिर आपको एक साइड जब आपका समोसा हो जाए, अच्छे से पक जाए, तब आपको पलटना है। तो हम चेक करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमारा समोसा हो गया है। हम पलट देंगे। चारों समोसों को मैंने पलट दिया है। अब आपको यहीं पे मैं tips देती हूँ। ये प्रोसेस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हमको खस्ता समोसे बनाने हैं तो आपको धीमी आंच कर देने हैं। बिल्कुल धीमी आंच पर आपको जो है समोसा बनाना है, पकाना है और पलटते रहना है। ये नहीं कि आपने बनाया और छोड़ दिया, डाल दिया, छोड़ दिया, ऐसे नहीं करना है। धीमी आंच पे आपको पकने देना है और अलट पलट करते रहना है। धीमी आंच पे पकाएं, नहीं तो आपका एक जगह से समोसा पक जाएगा और एक साइड से समोसा कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए हमको जो है अलट पलट करते रहना है। धीमी आंच पे आप पकाएं। मुझे टोटल पंद्रह मिनट हो गए हैं धीमी आंच पे पकाते हुए। तो जो बाज़ार वाले समोसे होते हैं, हलवाई लोग धीमी आंच पर पकाते हैं, उनको काफ़ी टाइम लगता है। तो देखिए हमारे समोसे का जो है कलर बहुत ही अच्छा आया है। अब बाकी समोसे भी हम डाल देंगे। बाकी जो चार समोसे बचे थे उनको भी हम फ्राई कर लेंगे। इस तरह से तेज़ आंच पर डालेंगे और फिर उनको पलटेंगे। फिर धीमी आंच कर लेंगे, अलट पलट करके तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, हमारे समोसे जो है बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही खस्ता करारे जो है हमारे समोसे बने हैं। यकीन मानिए दोस्तों, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही खस्ता बने हैं, बिल्कुल मार्केट की तरह। और आपको जो इसका मसाला है वह भी अंदर का मसाला जो है पसंद आने वाला है। मैंने इसको चटनी, हरी चटनी और सॉस के साथ सर्व किया है। तो मैं आपको जो है थोड़ा सा तोड़ के बताती हूँ। समोसा थोड़ा सा गर्म है तो देखिए इस तरह से मैं दिखा रही हूँ कितना कड़क बना है। मैं नाइफ़ की हेल्प से कट करके दिखाऊंगी। देखिए अंदर की जो फिलिंग है वो भी बिल्कुल मार्केट जैसी भरी हुई है, बिल्कुल दिख रही है आपको मार्केट जैसी। तो खाने में भी बहुत ही टेस्टी है दोस्तों और कलर भी बहुत ही अच्छा आया है फिलिंग का। और बाहर से भी जो हमारे समोसे हैं बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। खस्ता करारे हमारे समोसे तैयार हैं। आप दही, चटनी, सॉस किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो दोस्तों कुछ बातों का आप ध्यान रखें समोसा बनाते समय। समोसे का आटा आप जो है सख्त लगाएं और जो है उसमें आप ऑयल डालें। जितना मैंने आपको ऑयल और जो है घी बताया है उसी हिसाब से आप डालें।
और समोसे की पूड़ी को आपको जो है थोड़ा बड़ा साइज़ बनाना है तो बड़े साइज़ की पूड़ी बेलनी होगी ओवल शेप में और थोड़ी सी पूड़ी को थिक रखना होगा। और जो है आप समोसा फ्राई करते समय धीमी आंच पर पकाएँ। टोटल आपको पंद्रह मिनट लगेंगे। पंद्रह मिनट में आपके समोसे जो है कड़क बन के तैयार होंगे। आपको समोसे को अलट पलट करते रहना है तो आपके बिल्कुल मार्केट जैसे खस्ता समोसे तैयार हो जाएँगे। तो आशा करती हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.